जो बच्चे साल 2023 में बिहार के किसी भी स्कूल में क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक किसी भी क्लास में पढ़ते थे, ऐसे बच्चे इस साल 2024 में चले जाएंगे अगले क्लास में, लेकिन 2023 के लिए उनका साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति का पैसा आना शुरू हो गया है। और मैं आपको बता दूं कि ये पैसे जो मिलते हैं, पोशाक का पैसा मिलता है, साइकिल का पैसा मिलता है, छात्रवृत्ति का पैसा मिलता है, और ये तीनों पैसे आना शुरू हो गया, बच्चों के अकाउंट में पहुंचना शुरू हो गया है। चौहत्तर लाख बिहार के बच्चों के खाते में पैसे भेज दिए गए हैं और बाकी पैसे भेजने की प्रक्रिया चल रही है। इसमें दो लाख तीस हज़ार बच्चों को साइकिल का पैसा दिया गया। आपको मैं बता दूं कि साइकिल की राशि जो मिलती है ना, वो केवल नाइन्थ क्लास के बच्चों को मिलती है, बाकी क्लास के बच्चों को मिलता है पैसा, लेकिन साइकिल का छोड़ करके मिलता है। लेकिन ये पैसे मिल किसको रहे हैं, इसके लिए बच्चों को दो शर्तें पूरी करनी होगी। जिन बच्चों ने दो शर्तें पूरी की हैं केवल उन्हीं को पैसा मिल रहा है। पहली शर्त तो ये है कि 75% आपका अटेंडेंस हो, 75% अगर हाजिरी आपकी है और अगर आपके स्कूल ने, प्लस टू स्कूल ने और मेधा सॉफ्ट के पोर्टल पर आपका 75% अटेंडेंस वाले कॉलम में यस किया है तो आपका पैसा आएगा। ये हो गई पहली शर्त। दूसरी शर्त यह है कि ये पैसा उन्हीं बच्चों को आएगा जिनका खाता डीबीटी से लिंक हो। ये डीबीटी लिंक क्या होता है, इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, आप उस चैनल पर जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ भी है। तो जिनका खाता डीबीटी लिंक होगा केवल उन्हीं का पैसा आएगा। तो ये दो शर्तें पूरी करनी होंगी आपको। और इसके साथ अब ये सवाल ये उठता है कि जो पैसे आ रहे हैं, साइकिल का पैसा, पोशाक का पैसा, छात्रवृत्ति का पैसा, नैपकिन का पैसा, ये पैसा अगर किसी बच्चे का नहीं आया तो उसे क्या करना होगा, और अगर किसी बच्चे का पैसा अगर आ रहा है तो वो चेक कैसे करेगा। तो लिस्ट में नाम चेक करने का, पैसा नहीं आया तो क्या करना होगा, और हमारा पेमेंट स्टेटस क्या है, ये सब कुछ का चेक करने का तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सिंपली आपको गूगल में सर्च करना है SkyLight Study, और जो सबसे ऊपर यहाँ पर रिजल्ट आएगा उसको सिंपली क्लिक करके आपको ओपन कर लेना होगा। जब ये वेबसाइट ओपन होगा तो यहाँ पर आपको किस क्लास में कितने पैसे कुल मिलते हैं, पैसा ना मिलेगा तो क्या करना होगा, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। सिंपली आपको साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति का पैसा 2023-24 जल्दी लिस्ट में चेक करें नाम, ये लिंक आपको क्लिक करके ओपन करना होगा। तो सिंपली हम इस लिंक पर ओपन करेंगे क्लिक करके इसको, और जब ये पेज खुलेगा तो यहाँ पर आपको सबसे पहले देख लेना है कि भाई पैसा कितना मिलता है। तो पैसे की राशि अलग अलग योजना के रूप में कितना मिलता है, यहाँ पर आप योजना वाइज देख सकते हैं। और नीचे किस क्लास में पढ़ने वाले बच्चों को कुल कितना पैसा मिलेगा, जैसे क्लास 1 के बच्चों को सब मिला करके 1200 मिलेगा, 2 का भी 1200 मिलेगा, उसी प्रकार से 8 का तो टोटल मिला करके 3100 रुपये मिलेंगे। और नीचे अगर आइएगा तो आपको सारे क्लास का मिलेगा। 9 क्लास को सबसे ज़्यादा मिलता है, छियासठ सौ रुपये टोटल मिलते हैं। 10 क्लास को 3600 मिलता है, 11 क्लास को भी 3600 मिलता है, 12 क्लास को भी 3600 मिलता है। तो ये पैसा 2024 में जिन बच्चों ने मैट्रिक का एग्ज़ाम दिया है उनको भी मिलेगा कितना, 3600 रुपया। और जिन्होंने 2024 में इंटर का एग्ज़ाम दिया है उनको कितना मिलेगा, उनको भी 3600 मिलेगा।
तो ये तो हो गई पैसे की बात, पैसे का डिटेल। अब रही बात कि अगर हमें अपना नाम लिस्ट में चेक करना हो तो, तो दो शर्तें तो आपको मैंने बता दिया कि दो शर्तें पूरी करने वालों को ही पैसा मिलेगा, लेकिन उसमें भी एक शर्त और है कि आपका नाम एक ऐसे लिस्ट में होना चाहिए जो name matched with bank account लिखा हुआ हो। तीन लिस्ट होते हैं, एक तो डज नॉट मैच, एक रिजेक्टेड और एक होता है मैच्ड विथ बैंक अकाउंट। तो पहला लिस्ट में नाम रहेगा तभी पैसा आएगा, दूसरे में रहेगा नॉट मैच्ड वाला में या रिजेक्टेड में तो नहीं आएगा पैसा। तो हम लिस्ट में नाम कैसे चेक करेंगे, पेमेंट स्टेटस कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर सारे लिंक्स दिए गए हैं। सिंपली सबसे पहले आपको लिस्ट में नाम चेक करने के लिए दोनों में से किसी एक लिंक को खोलना होगा, यानी लिंक वन को हम क्लिक करते हैं। हमारे सामने जो अगला पेज खुलेगा यहाँ पर आपको क्या करना है, डिस्ट्रिक्ट, फिर ब्लॉक और फिर स्कूल का नाम चुनना होगा। सिंपली हम यहाँ डिस्ट्रिक्ट का नाम, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट में स्कूल है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम चुनेंगे। उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर ब्लॉक जो भी होंगे उनका नाम खुल जाएगा, आपको ब्लॉक चुन लेना है। उसके बाद स्कूल आपको चुन लेना होगा, यानी कि उस ब्लॉक के अंदर जो जो स्कूल रहेंगे उन सब का नाम आ जाएगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पर डाइस कोड का कॉलम तो है लेकिन खाली भी छोड़ सकते हैं इसको, और सर्च पर क्लिक कर देंगे हम। तो उस स्कूल को जो हमने चुना ना, उसमें जितने बच्चों की एंट्री हुई है सबका देखिए यहाँ पर डिटेल आ गया। एक लिस्ट तो ये हो गया मैच्ड, ये हो गया डज नॉट मैच्ड, ये हो गया रिजेक्टेड। तो मैच में 1030 बच्चे हैं, नॉट मैच में 75 बच्चे हैं और रिजेक्टेड में एक सौ सैंतीस बच्चे हैं। 1030 का पैसा आएगा, 75 का पैसा नहीं आएगा, एक सौ सैंतीस का पैसा नहीं आएगा। तो 1030, अब ये 1030 बच्चे कौन हैं ये देखने के लिए हमको 1030 जो लिखा हुआ है उसी पर क्लिक करना होगा। नॉट मैच्ड में 75 बच्चे कौन है, 75 पर ही क्लिक करना होगा। उसी प्रकार से इसमें भी क्लिक करना होगा। तो हम 1030 पर क्लिक करेंगे तो उन 1030 बच्चों का यहाँ पर लिस्ट में नाम खुल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पर चेक कर लेना है कि इस लिस्ट में आपका नाम है कि नहीं। और सर्च करने के लिए चूंकि बहुत सारे बच्चे हैं भाई, तो इसमें सर्च करने के लिए क्या करना है, आप क्रोम यूज करते हो या फिर कोई और ब्राउजर, ऑप्शन में जाइए और ऑप्शन में आपको एक मिलेगा ऑप्शन फाइंड इन पेज और या फिर सर्च इन पेज जो भी लिखा रहे उस पर क्लिक करके यहाँ पर अपना नाम टाइप कर दीजिए। जैसे मैंने यहाँ पर रोहित टाइप किया तो देखिए रोहित जो है ना यहाँ पर सत्रह है, वन बाई सत्रह आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा, वन बाई सत्रह यानी कि सत्रह रोहित हैं। अब सत्रह में से आपको चुन लेना होगा, यहाँ पर हाईलाइट हो जाएगा, जितने रोहित रहेंगे सब हाईलाइट हो जाएंगे। तो आपको देख लेना है, अपना अकाउंट नंबर मिला लेना है। अगर लिस्ट में नाम है तो पैसा आने के चांसेज हैं, लेकिन अगर रिजेक्टेड में है या फिर अगर मान लेते हैं नॉट मैच्ड में है तो पैसा नहीं आएगा। तो ये हो गया पहला चीज़। दूसरी चीज़ ये करनी है आपको कि वापस जाइए वहीं और यहाँ पर देखिए साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति का पेमेंट स्टेटस चेक करने का लिंक है, तो लिंक वन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए वही पहले डिस्ट्रिक्ट चुन लेना है अपना, डिस्ट्रिक्ट चुनने के बाद फिर अपना ब्लॉक चुन लेना है, ब्लॉक चुनने के बाद उस ब्लॉक के सारे स्कूल आएंगे तो आपको अपना स्कूल का नाम चुन लेना है और नाम चुनने के बाद अपना क्लास चुन लेना है, क्लास चुनने के बाद आपको अपना सेक्शन चुन लेना है और सेक्शन चुनने के बाद ये वाला कॉलम में अपना अकाउंट नंबर जो आपने स्कूल या प्लस टू स्कूल में दिया है वो अकाउंट नंबर डालिए, सो पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और सबसे लास्ट में रहेगा पेमेंट स्टेटस। अगर आपका पेमेंट स्टेटस में पेमेंट डन लिखा हुआ है मतलब अकाउंट में पैसे आ गए हैं, पेमेंट डन लिखा रहेगा, साथ में वहाँ पर डेट रहेगा किस डेट में पैसा आया है, तो आप समझिए कि पैसा आ गया। लेकिन अगर पैसा आपका नहीं आया है ना तो वहाँ पर पेमेंट स्टेटस बिल्कुल खाली रहेगा, पेमेंट स्टेटस में कुछ लिखा हुआ नहीं रहेगा, ब्लैंक रहेगा, तो आपको सिंपली वेट करना है।
अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि किसी बच्चे का अगर मान लेते हैं कि लिस्ट में नाम ही ना हो या फिर रिजेक्टेड में हो या फिर मिसमैच में हो तो उसका पैसा किसी हाल में नहीं आएगा। इस साल आपका पैसा गया। अगर आपका नाम मैच वाले लिस्ट में है 1030 जो यहाँ पर आपने देखा उसमें अगर है तो भी आपका पैसा तभी आएगा जब आप वो दो शर्तें पूरा करते हो। पहला तो ये 75 परसेंट अटेंडेंस और दूसरा डीबीटी लिंक होना चाहिए, तभी आपका पैसा आएगा, वरना आपका पैसा नहीं आएगा। अब रही बात कि भाई इस साल पैसा नहीं आएगा तो अगले साल चौबीस के लिए, 2024 के लिए एंट्री फिर शुरू होने वाला है। जो बच्चे क्लास वन में थे उनका एंट्री होगा क्लास टू के लिए, टू वालों का थ्री के लिए, नाइन वालों का टेन के लिए, इलेवन वालों का ट्वेल्व के लिए। जो ट्वेल्व कर चुके हैं अब उनको पैसा ये वाला नहीं मिलेगा क्योंकि ट्वेल्व तक ही मिलता है। और इस प्रकार से नया एंट्री होगा तो 2024 में नया एंट्री जब होगा ना उस वक्त आपको ध्यान से एंट्री करवा लेना होगा ताकि 24 में आपको नुकसान ना हो, 24-25 के लिए साइकिल पोशाक राशि जो है आपको मिल सके। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।